पार्ट पांच धूम्रपान एक बुरी आदत गौरव के पिता इसी वर्ष ट्रांसफर तबादला होकर कानपुर आएं हैं पहले वह मतुरा में थे वे एक डॉक्टर हैं वे इमानदार तथा करतव वे निष्ठ व्यक्ति हैं सारा दिन वे अस्पताल में रहते हैं पहीर मरीज आने पर उन्हें घर से बुला लिया जाता है तो वे तुरंत उसे देखने चले जाते हैं गौरव के पिता ने उसका प्रवेश वही के एक पबलिक स्कूल में करा दिया उसका विद्याले में पहला दिन बड़ी कठिनाई से बीता वहां उसका कोई मित्र नहीं था सभी नी उसे चिढ़ाया वह परिशान हो उठा किन्तो वह पढ़ाई में अच्छा था इसी कारण शीक्र ही उसके मित्र बनने लगे अब उसका मन भी स्कूल में लग गया सतीश और मयंक उसके सहपाठी थे उन्हीं कोई भी अपना मित्र बनाना पसंद नहीं करता था गौरव को सतीश और मयंक के प्रती दूसरे छात्रों का व्यवहार अच्छा नहीं लगा गौरव ने उनसे मित्रता कर ली वह पढ़ाई में भी उनकी सहायता करता था सतीश और मयंक निरंतर बुरी तरह से खांसते रहते थे एक दिन गौरव ने उनसे कहा मित्रों मेरे पिता एक अच्छे डॉक्टर है कल रवी वार है तुम मेरे घर आना मैं पिता जी से कह कर तुम्हें दवाई दिलवाऊंगा सतीश और मयंक ने उसकी बाद हसी में उड़ा दी घर जाते समय गौरव उनके साथ चल दिया कुछ दूर पान की एक दुकान थे मयंक तोड़ कर एक सिगरेट ले आया उसने सिगरेट सुलगाई और सतीश के साथ कश मारने लगा गौरव को उनकी यह आदत बहुत बुरी लगी उसने उनकी यह आदत छुड़वाने का संकल्प किया उसी शाम को टीवी में एक कार्यक्रम दिखाया जा रहा था उसमें धूम्रपान से होने वाली हानिया बताई जा रही थी उसमें बताया जा रहा था कि धूम्रपान करने से हानिकारक दुआ फेपणों में चला जाता है इससे फेपणों में छेद या काले धब्बे हो जाते हैं इससे श्वास, दमा तथा खासी जैसे भयंकर रोग हो जाते हैं अगले दिन गौरव ने अपने मित्रों को धूम्रपान से होने वाली हानिया समझाई तथा धूम्रपान न करने की सलाह दी परन्तु उन्होंने अपने अच्छे मित्र की एक भी बात न मानी तब उसने अपने कक्षा ध्यापक से उनकी शिकायत कर दी कक्षा ध्यापक को उन पर पहले ही शक था उन्होंने उन दोनों को अपने पिता जी को बुला कर लाने के लिए कहा सतीश और मयंग के पिता जी जब विद्याले आये तो कक्षा ध्यापक ने गौरव को बुलवाया गौरव ने उन्हें सब कुछ बता दिया उनके पिता जी को अपने पुत्रों के किये पर बहुत आश्चर्य हुआ उन्होंने गौरव से कहा तुम एक अच्छे लड़के हो तुमने समय से हमें हमारे बच्चों की गंदी आदतों के लिए चेताया है हम तुम्हें धन्यवाद देते हैं शिक्षा धूम्रपान एक मीठा जहर है जो शरीर को अंदर से खोखला कर देता है हमें किसी भी गंदी आदत को नहीं अपनाना चाहिए गंदी आदत हमें गलत दिशा की ओर ले जाती है